सबसे पहले तो करंट अफेयर पर अगर हम बातचीत करें तो एक बहुत बड़ा सवाल है कितने समय का। दूसरा सवाल है क्या नोट्स बनाए जाए। तीसरा सवाल है करंट अफेयर को कैसे लिंक करें। और चौथा सवाल जो कि कई सारे स्टूडेंट बार बार पूछते रहते हैं, करंट अफेयर तैयार हो जाता है लेकिन रिवीजन नहीं हो पाता, क्योंकि महीने भर का करंट अफेयर में ही बहुत बड़े चैलेंजेस सामने आ जाते हैं। सबसे पहले सवाल पर आते हैं कि कितने समय का। यदि आप 2024 का टारगेट लेकर बैठे हैं तो 1 जनवरी 2023 से लेकर 1 जनवरी 2023 से लेकर 31 मार्च 2024 अगर आप प्रीलिम्स देने जा रहे हैं, लेकिन अगर आपका मेंस आ जाता है 1 जनवरी 2023 से लेकर लगभग 30 हाँ 31 अगस्त तक, मतलब यदि हम प्रीलिम्स की बात करें तो 15 महीने का, और अगर आपका प्रीलिम्स निकलता है और आप मेंस की बात कर रहे हैं तो मेंस में और आप 6 महीने जोड़ दीजिए, 5 महीने जोड़ दीजिए, तो 20 महीने ये हमारा करंट अफेयर रहेगा 24 के लिए। अब मान लीजिए आप 25 देने जा रहे हैं तो एक एक साल इसमें जो को जोड़ सकते हैं, तो करंट अफेयर की इतनी हमें जरूरत पड़ती है। दूसरा सवाल होता है कि करंट अफेयर के लिए सोर्सेस की पहले बात कर लेते हैं। करंट अफेयर के लिए बढ़िया सोर्स होता है वैसे डेली Newspaper, लेकिन डेली Newspaper का कभी भी नोट्स मत बनाना। इतना बर्डन हो जाएगा कि दिन भर में डेढ़ दो घंटे चार घंटे तक भी जा सकते हैं और रिवीजन होता नहीं है। लेकिन डेली Newspaper रीड करने की आदत डालिए। फिर डेली Newspaper तो हम रीड करेंगे क्योंकि उसको पढ़ने के बाद हमें एक हल्का फुल्का आइडिया रहेगा कि समाचार पत्रों में बातचीत क्या चल रही है। अब मान लेते हैं कि कोई इंडियन एक्सप्रेस पढ़ रहा हो, एग्जाम्पल ले रहे हैं हम, इंडियन एक्सप्रेस हम पढ़ रहे हैं, ये इंडियन एक्सप्रेस की बातचीत है। आप अगर पहली खबर पर गौर करेंगे तो पहली खबर में आपको मोस्टली ऐसी खबरें मिलती हैं जो राजनीति दुनिया से ज्यादा जुड़ी हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि shoot and sight order at violence rage in Manipur, PM says precious life loss.
तो जो घटनाएँ हैं, इसका ज़्यादा बेस्ट सॉल्यूशन ये है कि आप पेपर की शुरुआत लास्ट पेज से करिए, क्योंकि ये टीआरपी वाली खबरों पर ज़्यादा फोकस करते हैं। हमारे लिए ज़रूरी टीआरपी से है कि वे खबरें जिनका हमारे यूपीएससी से रिलेशन हो। जैसे लास्ट की खबर में जो भी क्रिकेट वाली खबरें होती है या खेल वाली खबरें होती है तो किन खेल की खबरों पर हम गौर कर सकते हैं? मान लो कि ओलंपिक चल रहे हो, कोई वर्ल्ड टूर्नामेंट चल रहा हो, या फिर कोई ऐसा टूर्नामेंट चल रहा हो जो कि पूरे विश्व भर में ख्याति प्राप्त हो। आईपीएल चल रहा है, कल खेल है एक, टीआरपी और देखने वालों के लिए मजेदार हो सकता है, हमारी यूपीएससी के लिए वो शून्य है। फिर हम सीधा आ गए कि एक पेज पीछे की ओर, स्पोर्ट्स फिर से दिया गया है, के अलावा बिहाइंड मणिपुर एक्सप्लेन पॉलिटिक्स ये जो पेज दिया गया है, इसमें राजनीति से जुड़ी हुई खबरें, लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर आ गई है, the SCO opportunity for India. Bharat के लिए एससीओ अध्यक्ष बन चुका है, तो उससे जुड़ा हुआ एक बड़ा इंपॉर्टेंट खबर है, डिप्लोमेसी फॉरेन पॉलिसी स्ट्रेटजी। तो एक थोड़ी सी इंपॉर्टेंट खबर हमें पीछे की ओर मिली। फिर US Fed last hike before possible pause, good day for market ahead, economical खबर है। अगर आपको समझ में इकोनॉमिक्स नहीं आता है तो अभी उसको मत पढ़िए, कोई जरूरत नहीं है। अब आया है वर्ल्ड पल्मोनरी हाइपरटेंशन डे, मतलब ब्लड प्रेशर से जुड़ा हुआ जो वैश्विक दिवस है, तो कुछ विशेष बातें बताई गई है हमारे हाइपरटेंशन। तो एक जनरली ऊपर ऊपर देख लीजिए कि हाई ब्लड प्रेशर उससे जुड़ी हुई खबरें क्या होती है, क्योंकि हर साल मनाया जाता है तो कोई यूनिक नहीं है। देख लीजिए दो पेज चार पेज दिए हैं, थोड़ा सा एक बार इस पर गौर करेंगे। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे लिए अगर कोई होता है तो ये वाला पेज, इकोनॉमी। अब इकोनॉमी में बहुत सी खबरें हैं, आप किन खबरों पर गौर करेंगे? ऐसी खबर जिसमें आरबीआई आया हो, ऐसी खबर जिसमें सरकार ने कोई इकोनॉमिकल योजना लाई हो जिसके कारण आपको लग रहा हो कि बड़े स्तर पर कोई बदलाव आएगा। लेकिन जैसे कोई खबर आई टाटा के शेयरों में 40 परसेंट की कमी आई, ये किसी काम की नहीं है। अधिकतर लोग जब Newspaper पढ़ते हैं तो वो हेडलाइन पर ही ज्यादा गौर करते हैं। मैं कहूंगा कि हेडलाइन के साथ साथ ये कनेक्शन जोड़िए कि क्या वो हमारे काम की खबर है या नहीं। अगर आपको इसको समझना है कि कौन सी हमारे काम की खबर है तो थोड़ा सिलेबस आपको पता होना चाहिए। जैसे एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई खबर आ जाए, आरबीआई से जुड़ी हुई खबर आ जाए, मौद्रिक नीति, राजकोषीय नीति से जुड़ी हुई खबर आ जाए। फिर द वर्ल्ड, वैश्विक खबरों में थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट खबरें अगर दिख जाए, जैसे अगर हम बातचीत करते हैं कि पुतिन और जेलेंस्की की कोई खबर आ रही है तो चलते रह रहा है।
जिसको एडिटोरियल लोग कहते हैं, जिसे कहते हैं कि भाई एडिटोरियल पढ़ना चाहिए, ये वो पेज है जहाँ पर आप एडिटोरियल की बात करेंगे। देखो बड़ा इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, माई सेम सेक्स मैरिज, समलैंगिक विवाह पर। पर पिछले दस दिन से समलैंगिक विवाह पर एडिटोरियल चल रहे हैं। एक बार ही तैयार करना, इसे कहते हैं, क्या डायमेंशन है, थोड़ा गूगल भी कर लिया करो। खबर जब मिली इंपॉर्टेंट एडिटोरियल की, एक ही बार, अब अगले दिन भी आएगा तो उसे पढ़ेंगे नहीं, हम वहाँ पर समझ लेंगे कि हमने उसको कवर कर लिया है। या अगर हम बात करेंगे जैसे कि डाइवर्स आउटसाइड द कोर्स एक दिया गया है एडिटोरियल, फिर ब्रिगिन द गल्फ, गल्फ के बारे में एक एडिटोरियल है, बेटिंग इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन मतलब महँगाई से लड़ने की बातचीत की गई है, या फिर take action the Indian Express के द्वारा बताई गई खबर है स्पोर्ट्स बॉडी से जुड़ी हुई। तो इस प्रकार का ये जो एडिटोरियल पेज होता है, बस यही पेज लगभग 10 मिनट आप देख सकते हैं, इसमें मेन खबरें छिपी होती है। मेन खबर मतलब जो भी मुद्दा चल रहा होगा उस पर लेखक अपने विचार दे रहा होता है। फिर आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो अब ये राज्य वाइज कोई खबर आएगी। ये एक्सप्रेस नेटवर्क है, मतलब राज्यों की खबर है। अब ऐसी खबरें जिसमें कहा जाए कि जैसे बजरंग दल पर प्रतिबंध लगाया जा रहा है या किस तरीके की चीजें, इसको थोड़ा साइड में रखिए, पॉलिटिकल खबरों में आएगा ये। ये राज्य वाइज खबरें हैं, पॉलिटिकल खबरें हैं, इसमें ज्यादा टाइम नहीं देना है। फिर इंडियन एक्सप्रेस में शुरुआती पेज में कुछ ऐसी खबरें दिख जाए जो इंपॉर्टेंट हो सकती। First in over six year Pak foreign minister in Goa for SCO meeting. अब एससीओ की मीटिंग हो रही तो थोड़ी बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, बाकी फिर वही साधारण खबरों के रूप में। तो ज्यादा से ज्यादा अगर मान लीजिए कि इंडियन एक्सप्रेस जैसा अगर आप अखबार पढ़ रहे हैं तो मेरे हिसाब से इनमें पीछे से शुरू करते हुए पंद्रह मिनट आप एडिटोरियल पर देंगे, पंद्रह मिनट आप ओवरऑल व्यू पर देंगे, थर्टी मिनट में आपका खत्म हो जाना चाहिए। पर कई हिंदी मीडियम के स्टूडेंट हैं जिनके माइंड सेट में ये है कि सर अगर हम हिंदी मीडियम इंग्लिश समझ में नहीं आ रही है तो फिर हिंदी मीडियम में किन खबरों की ओर गौर करें। वहाँ पर हिंदी में भी अगर मैं बात करूँ तो जैसे दैनिक जागरण ठीक माना जाता है, राष्ट्रीय संस्करण बाकी जगह के अलग थोड़े हैं। सबसे पहले वही शुरुआत आगे से मत करिएगा क्योंकि टीआरपी वाली खबरों पर ज्यादा चीजें पेश की जाती हैं। अगर हम बातचीत करें कि वर्तमान में क्या-क्या चीजें आ रही तो ये थोड़ा सा इंटरेस्टिंग देता है कि फैक्ट थोड़े ज्यादा देता है। आजकल के बारे में बंगाल की पहली बलिदानी महिला श्री प्रीतलता वादे, वादेदार, तो खबर है इंपॉर्टेंट, हल्की फुल्की सुन लो। अमेरिका में हुआ दुनिया का पहला सफल मानव लीवर प्रत्यारोपण। देखने सुनने जैसी है, अगर कोई खबर ऐसी पता चलती है पढ़ने पर कि बहुत विशेष प्रकार की टेक्निक थी तो एक बार जरूर देखो। इसरो जुलाई में लॉन्च करेगा mission Aditya L one, science technology खबर आ गई, हमें इसे पढ़ना होगा क्योंकि आदित्य एल वन काफी समय से चर्चा में है। ठीक है, हिंदी माध्यम वालों को भी पीछे से बताते चल रहा हूँ मैं।
खुशनुमा अंत के साथ विदाई, ये लोग फुर्सत में बैठे हैं, पूरे दिन भर कोई काम नहीं है, उनको पढ़ने दो। मानसिक स्वास्थ्य विकारों से जुड़े हैं रक्त के माइक्रो आरएनए, एक रिसर्च है, पढ़कर देख लो, बाकी कोई नोट वोट करना कहीं पर भी नहीं है। आदित्य एल वन अगर आपको देखना है तो आदित्य एल वन को आप जब मैगजीन पढ़ेंगे हम बताएँगे कि क्या करना है। फिर स्क्रीनशॉट के रूप में कुछ पेज थ्री वाली खबरें हैं, हवाबाजी वाली, कि इस तरीके के लोग क्या काम कर रहे हैं। तो एक पहली खबर हमें लास्ट के पेज में मिली। अब हम आते हैं सप्तरंग वाली खबरें। ये सुनने में बहुत अच्छी लगती है, फोटो काफी अच्छे अट्रैक्टिव आते हैं, तो सीधा पलट देना है कि किसी काम की नहीं। वही मैचों में आ जाएँगे तो कोई वैश्विक अगर बातचीत आ जाए तो इंपॉर्टेंट है, अगर कोई लोकल खबर है, मतलब आईपीएल चल रहा है या फिर जो चल रहा है वो हमारे लिए इतना काम का नहीं है। टेबल वेबल में कौन टॉप पर है कोई मतलब नहीं है। हाँ, जब ये आईपीएल का आखिरी मैच होगा उस समय एक एनालिसिस आएगा, किसको बॉल मिली, गोल्डन बॉल मिली, अलग अलग टाइप के जो कैप मिलते हैं। ये अंतरराष्ट्रीय खबरें हैं। पाकिस्तान में 50 हिंदुओं का जबरन मतांतरण, देंगे हम इसे। चेतावनी के बाद कड़ी सुरक्षा के बीच हाईकोर्ट पहुँचे इमरान खान, बकवास है। संयुक्त राष्ट्र में रुचिरा कंबोज ने सुरक्षा परिषद की व्यवस्था पर सवाल उठाए। थोड़ा सुरक्षा परिषद यूनाइटेड नेशन से जुड़ा है, पढ़नी चाहिए आपने। उड़ीसा की ऊपर रूस के ताबड़तोड़ हमले, कोई खबर हमारे काम की नहीं। ताजपोशी से पहले भारत यात्रा पर आ सकते हैं किंग चार्ल्स तृतीय, कोई हमारे लिए इतनी काम की नहीं है। फिर सीधा यहाँ पर बिजनेस में भी आ जाएँगे तो कहीं ऐसी कोई खबर जो हमारे सेबी से जुड़ी हुई हो या फिर शेयर मार्केट में सेबी ने कोई प्रतिबंध लगा दी हो, जो हमारी रेगुलेटरी बॉडी उनसे कोई जुड़ी हुई खबर आ जाए। ये है वो पेज पे सबसे ज्यादा ध्यान देना होगा। इंडियन एक्सप्रेस ने भी जो अपना पहला आर्टिकल दिया था वो पहलवानों के लिए दिया था, ये फिर से पहलवानों की लड़ाई पर आ गया आर्टिकल। तो ज्यादा डिफरेंस नहीं, लोगों के थॉट बदलेंगे। आशंकाओं के बीच एआई से जुड़ी संभावना महत्वपूर्ण खबर है, क्या आपने ध्यान देना चाहिए। फिर सुगत जीवन का सूत्र बुद्ध, आज बुद्ध पूर्णिमा है तो शायद उस कारण से तो थोड़ा सा एथिक्स से जुड़ा हुआ है। फिर घाटी और पहाड़ के संघर्ष में घिरा मणिपुर, थोड़ा सा खबर इंपॉर्टेंट है क्योंकि नॉर्थ ईस्ट से जुड़ी हुई और वो भी हमारे इंटरनल सिक्योरिटी का मुद्दा है। महिलाएँ लिखेगी शिमला के विकास का इतिहास, तो मैं कहूंगा कि महिलाओं से जुड़ी हुई है, वुमन एम्पावरमेंट से बहुत जरूर पढ़ लीजिए। नोट्स नहीं बनाएँगे, केवल पढ़ेंगे जो खबरें मैं बता रहा हूं। अब आते हैं इसमें पूरा नेशनल लेवल की खबरें हैं, तो राज्य वाइज कोई ऐसी खबरों पर गौर नहीं करना। जैसे अठारह हत्याओं में वांछित अनिल दुजाना को किया ढेर, तो उनके लिए जो 12 घंटे Newspaper पढ़ सकते।
सुप्रीम कोर्ट के फैसले से निराश नहीं विनेश, फिर फांसी पर चढ़ने को तैयार हूँ, पहलवानों का हित नहीं होने दूँगा ब्रजभूषण। तो ये सारी खबरें हमारे लिए किसी भी काम की नहीं है, बस इसका टाइटल देखकर आप इसको विदाई कर सकते हैं। अब ये वापिस आ गया, एससीओ के विस्तार में जुटा चीन, भारत भी साथ में, इंपॉर्टेंट खबर है। फिर है तलाक के गैर न्यायिक तरीके की वैधता पर विचार करेगा सुप्रीम कोर्ट। अभी एक लेख आया था अंग्रेजी में भी इंडियन एक्सप्रेस पर कि आउटसाइड ऑफ कोर्ट तलाक के जो मामले होते हैं, खबर इंपॉर्टेंट है, मतलब सभी लोग दे रहे हैं, तो ऐसी खबर जहाँ पर आपको लग रहा हो कि कोई एथिकल मुद्दा जुड़ रहा है, भारत से जुड़ा हुआ, खबर पढ़िए, नोट्स नहीं बनाएँगे। बाकी फिर आखिरी में जो शुरुआत का पेज दिया होगा, बिहार में जाति आधारित जनगणना पर पटना हाई कोर्ट के लोग, सुप्रीम कोर्ट ने महिला पहलवानों की याचिका पर सुनवाई बंद की, सीमा विवाद सुलझाए बिना रिश्ते सुधरने वाले नहीं हैं। फिर से मुद्दा इंपॉर्टेंट है कि भारत और सीमावर्ती देशों से जुड़ा हुआ है। आगे वाला लाल इस पर गौर करें पहले, मैं जानता हूं बहुत मेहनती हैं, तो ऐसी खबरों पर ज्यादा गौर करिए जो हमारे दैनिक जीवन से ना सही पर हमारे सामाजिक और आर्थिक जीवन से बहुत जुड़ी हुई हैं। तो बैक साइड से पेपर को शुरुआत करते हुए इन खबरों पर आएँगे। अब सवाल ये मत सोचेगा कि सर मैं फिर द हिंदू पढ़ूं, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ूं या फिर दैनिक जागरण। आपको कोई भी एक अखबार थर्टी मिनट्स का टाइम देना है। आप मुझसे कहे सर कब पढ़े, तो सबसे बेस्ट टाइमिंग मेरे हिसाब से होता है खाना खाने के बाद, जब वैसे भी पढ़ाई का मन नहीं होता है। अगर आधे घंटे की जगह चालीस मिनट भी आपने अखबार देख लिया तो वो टाइम आपका वेस्ट माना नहीं जाएगा। तो पहली बात तो क्लियर हो गई कि डेली का Newspaper हमें पढ़ना है, लेकिन नोट्स नहीं बनाने। फिर सवाल है कि सर फिर नोट्स कैसे बनाएँ या किसके बनाएँ? तो दो चीजों के नोट्स आप बना सकते हैं, क्योंकि समरी नोट्स होता है, रिवीजन नोट्स होता है। तो लोग मैगजीन आजकल निकाल रहे हैं, क्या वो मैगजीन में महीने भर की खबरें देते हैं कि नहीं? ऑब्वियसली उनका काम ही है, पैसे इसी बात के ले रहे हैं। तो या तो आप कोई मैगजीन ले लीजिए, या जो वीकली करंट अफेयर में आपको मंडे के दिन लेता हूं उसका पीडीएफ भी मिलता है, उसकी क्लास भी होती है, वो इंपॉर्टेंट खबरों का जो भी साप्ताहिक है उसको कवर करते चलिए। अब मान लो मैंने कोई खबर छोड़ भी दी होगी तो आपको उसी दिन याद आ जाएगा कि अरे ये खबर तो बड़ी इंपॉर्टेंट लग रही थी मुझे, क्योंकि आपने खबर पढ़ी है। आप उसी खबर को उसी समय उस पॉइंट के रूप में जोड़ सकते हैं। इससे इंक्लूजन हो जाएगा कि आपने भी एक्स्ट्रा कुछ पॉइंट जोड़ दिए। तो या तो आप मैगजीन कवर करेंगे या फिर आप कवर करेंगे वीकली करंट अफेयर, जो मंडे के दिन शाम को साढ़े सात बजे let's crack UPSC Hindi channel पर होता है।
मैगजीन में भी कई लोगों के दिमाग में सवाल है कि योजना, कुरुक्षेत्र, फिर प्राइवेट वालों की आती है, पीआईबी मार्केट में आने लग गया है, कई प्रकार की मैगजीन आती है। देखो, कुरुक्षेत्र जैसी मैगजीन भले ही लोग कितना भी दावा करें कि ग्रामीण विकास में बहुत सारे सवाल इसमें आते हैं, ग्रामीण विकास से पूरे यूपीएससी के प्रीलिम्स में पाँच सवाल आएँगे। बारह मैगजीन पढ़ के पाँच सवाल, मूर्खता है पूरी। जो भी इंपॉर्टेंट। और क्या ये दावा नहीं कर सकती कि आप इतनी पढ़ाई कर रहे हैं तो पाँच में से एक आध आप कर लोगे? बचे हुए अगर उस मैगजीन को पूरा पढ़ लेते तो क्या दावा कर सकते हो कि चारों सही हो जाएँगे? एक या दो सवाल हो सकते तो कुरुक्षेत्र वाली मैगजीन मत पढ़ो, योजना जरूर लो। योजना की मैगजीन हम पीटी के बाद मेंस में ज्यादा यूजफुल, उसमें बहुत अच्छी तरह से लेख निबंध लेखन के लिए दिए होते हैं, तो योजना वाली जो मैगजीन है उस पर ज्यादा ध्यान दोगे। वो मैगजीन आप चाहो तो जमा करके रखो अगर नहीं पढ़ने का टाइम हो तो, क्योंकि मेंस के समय फिर जब हमें तेजी से टॉपिक देखने होते तो मिलती नहीं है। आजकल डिजिटल भी मिलने लगे तो उसको भी संभाल के रख सकते, बड़े मुश्किल से 20 या 30 रुपए की होती होगी, उसको आप खरीद के रख सकते। अब महीने भर में कोई भी एक मैगजीन जिसकी लैंग्वेज इजी है, भाषा आसान हो, ऐसी मैगजीन को आप संडे के दिन पढ़ोगे भी और नोट्स भी बनाओगे। अगर आप वीकली करंट अफेयर कर रहे हो तो कोई मैगजीन की जरूरत नहीं। अगर आप कह रहे नहीं सर मैं वीकली नहीं कर पा रहा हूं, तो फिर संडे के दिन आप जो मैगजीन आती है उसको चार संडे में कवर करने का टारगेट रखो। चार पार्ट में मैगजीन आते ही फाड़ दिया करो। ये ना सोचा करो कि मैगजीन फाड़ने से मैगजीन का कोई अपमान हो जा रहा है, ताकि संडे फिक्स रहे कि कितनी मैगजीन हमें पढ़नी है। पढ़ने के साथ साथ इस बार मैगजीन से शॉर्ट नोट्स भी बनाने हैं। अगर आपको शॉर्ट नोट्स बनाने का आलस है तो फिर मैगजीन में हाईलाइटर यूज करके उस मैगजीन के नोट्स को ऐसे रेडी करना कि भाई मैं अगली बार मैगजीन पढ़ूं तो मुझे पता चले मुझे यही पढ़ना है। नहीं तो वापिस आप हाईलाइट करने के बाद पुनः पूरा मैगजीन पढ़ने की कोशिश करते हैं। तो कोशिश करेंगे कि मैगजीन से या तो नोट्स बना लीजिए, अगर आपको नोट्स बनाने में टाइम लग रहा है तो आप उसको हाईलाइट कर देंगे। अब आते हैं रिवीजन का। सबसे बेस्ट तरीका होता है कि करंट अफेयर में हमेशा ही जब कोई खबर हम स्टैटिक पोर्शन में पढ़ रहे होते हैं, जैसे मान लीजिए कि आज हम मूल अधिकार की बात पढ़ रहे हैं और आपने करंट अफेयर में मूल अधिकार से जुड़ा कोई चर्चा में सुना था अभी दो महीने तीन महीने में, इमीडिएटली उस खबर को पुनः देखो और अब अपने वो पॉइंट में जोड़ो जो अभी हमने स्टैटिक पोर्शन में पढ़ा है। तो कहने का अभिप्राय ये होता है कि जब आप करंट अफेयर की बात करते हैं तो कोई भी चीज रिवाइज तब हो पाएगी जब आप उसको लिंक कर पाएँगे।
कई बार आप कहेंगे कि सर मैं कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ। बिल्कुल आप पहले दिन क्या शुरुआत के तीन चार महीने भी कनेक्ट ना कर पाए, पर जैसे जैसे आपके जीएस का रिवीजन होगा आपकी कनेक्टिविटी बढ़ेगी और चीजों को आप बेटर तरीके से समझ पाओगे। तो कनेक्टिविटी अभी टारगेट नहीं है, अभी है खबर को समझना, अभी टारगेट है उसका शॉर्ट नोट्स बनाना, अभी टारगेट है करंट अफेयर की समरी तैयार करना। कि जिस दिन आप रिवीजन शुरू करोगे तो उस दिन आपके सारे विषय आपके दिमाग में आना शुरू होंगे, तब आपका दूसरा पड़ाव रहेगा। तब करंट अफेयर मैं अगर कहूँगा जीरो से शुरू करो तो वो आत्महत्या होगी, क्योंकि इतना बड़ा करंट अफेयर फिर जीरो से शुरू करना मुश्किल। बाकी लास्ट में जब रिवीजन, जैसे अभी 2023 वाले विद्यार्थियों के लिए मैं एक छह सात घंटे का पूरा साल भर का करंट अफेयर दूँगा, तो वो छह सात घंटे का जो साल भर का करंट अफेयर है उसमें मैंने हाईलाइट कर दिए जो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आखिरी के वीडियो में आपको रिवीजन में बहुत मदद कर दे। तो फाइनली मैं कह सकता हूँ कि करंट अफेयर को आपको इस तरीके से सॉल्व करना। डेली आधे घंटे से 40 मिनट आप Newspaper पढ़ेंगे, लेकिन नोट्स नहीं बनाएँगे। आप जैसा भी पढ़ना चाह रहे हैं, हिंदी इंग्लिश जो भी, अगर अंग्रेजी नहीं समझ में आती तो जबरदस्ती मत करना, क्योंकि वही पेपर का खर्चा बढ़ेगा और पता चल रहा है पढ़ भी नहीं पा। नोट्स बनाने हैं वीकली करंट अफेयर या magazine. Weekly current affair Monday को होता है, मैगजीन की बात करेंगे तो संडे के दिन आप उसको रिवाइज करेंगे। दूसरा, रिवीजन के लिए आप जब भी कोई जीएस का टॉपिक पढ़ रहे हो उससे जुड़ा हुआ मुद्दा याद आ रहा है तो देखो उसको। अगर नहीं याद आ रहा है तो आप महीने, तीन महीने, चार महीने का करंट अफेयर का टारगेट रिवीजन का रख सकते हो कि मार्च तक हो गया, अब अप्रैल में रिवीजन भी करते चलो। अगर आपको लगता हो कि रिवीजन फिर भी नहीं हो पा रहा है तो टेस्ट सीरीज जो होती है उसके अकॉर्डिंग भी आप रिवाइज कर सकते हैं। आखिरी में जब मैं ईयरली करंट अफेयर लूँगा तो उसमें ईयरली करंट अफेयर में जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो कवर हो जाते हैं। Newspaper पीछे से पढ़ेंगे, एडिटोरियल पर पंद्रह मिनट देंगे, बाकी पूरे पंद्रह से बीस मिनट बाकी खबरों पर। आपकी स्पीड आपको पढ़ने की, अंडरस्टैंडिंग की, रीडिंग की हैबिट डालना। यूट्यूब पर प्रतिदिन सौ वीडियो मिल जाएँगे। अभी आप अगर डालोगे इस समय तक आ गए होंगे सौ से डेढ़ सौ वीडियो। लेकिन इसके कारण एक प्रॉब्लम क्या होगी कि आपको सुनने की आदत तो बहुत हो गई, रीडिंग की हैबिट छूट जाएगी। पिछले दो तीन वर्षों से जब से कोरोना लगा है रीडिंग की हैबिट बच्चों की कम हो गई है। और फिर जब रिवीजन का समय आता है, एग्जाम नजदीक आता है, तो उनमें रीडिंग की हैबिट अच्छी न होने के कारण प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं। अगर आप 40 मिनट अपने Newspaper रीडिंग की हैबिट रखोगे तो आपको कॉम्प्रिहेंशन में मदद मिलेगी, आपका फोकस बेटर हो पाएगा और रीडिंग हैबिट में आपकी अंडरस्टैंडिंग शब्दों के साथ और अच्छी होगी। तो आपका हिंदी भी सुधरेगा अगर आप हिंदी पढ़ रहे हैं, आपका अंग्रेजी भी सुधरेगा अगर आप अंग्रेजी पढ़ रहे हैं। तो रीडिंग हैबिट के लिए भी आप अखबार को कंटिन्यू रखें। मैंने आपको बता दिया है कि सबसे बेस्ट पढ़ने का टाइम अगर आप मुझसे पूछे तो रात में जो ना खाना होता है डिनर, उसके बाद आप आधे घंटे 40 मिनट इसको दे सकते हैं, क्योंकि रियलिटी में खाना खाने के बाद थोड़ी नींद नहीं आती रात में, दिन में तो नींद आ जाती खाना खाने के बाद ही, लेकिन वहाँ नींद नहीं आती और पढ़ाई का मन भी नहीं होता है। तो किसी के साथ गप्पे लगाने से अच्छा है कि आप newspaper को रात के समय कवर कर लीजिए। डेली के नोट्स मत बनाना। मैं बता दूँ कि पीटी में अगर कितनी भी ताकत लगाएँगे तो 15 क्वेश्चन का टारगेट मान के चलिएगा। 2016 का पेपर अपवाद है और मेंस में हमेशा ही जो क्वेश्चन आएँगे वो करंट अफेयर और स्टैटिक दोनों का मिक्सअप होते हैं। अगर मैं मेंस की बात करूँ तो 30 परसेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन होते हैं, 30 परसेंट स्टैटिक वाले होते हैं और 40 परसेंट वे क्वेश्चन होते हैं जिसमें आप बगैर स्टैटिक के करंट अफेयर का यूज़ नहीं कर सकते। तो आपको अपने मेंस के लिए भी, पीटी के लिए भी इसको साथ में लेकर चलना है। किसी भी प्रकार का कोई करंट अफेयर, जैसे अब कई स्टूडेंट मुझे कहेंगे सर हमने अभी तक नहीं किया तीन महीने का, तो क्या करें, महीने का बाद में कर लेना, अभी मार्च वाला, अप्रैल वाला या मई वाला तो शुरू कर, ताकि यहाँ से तो कनेक्टिविटी आ जाए। यहाँ से भी कवर कर लिया तो लास्ट के तीन महीने का रिवाइज कभी भी कर लेंगे मैगजीन में से। तो जहाँ से जग रहे हो वहीं से शुरुआत कर। ऑनेस्टली एक कॉपी बनाना, आप करंट अफेयर के थोड़े नोट्स का आखिरी पॉइंट बता दो। जैसे आप मान लेते हैं कि वीकली करंट अफेयर के नोट्स पढ़ रहे हैं, मैं एक तरीके से मान के चल रहा हूँ कि वीकली करंट अफेयर के नोट्स आप कवर कर रहे हैं, तो वीकली करंट अफेयर में मैं हमेशा कहता हूँ कि नोट्स की दो कॉपियाँ बनाया करो। एक कॉपी में आप उन खबरों को लिखोगे जो मैं बहुत डिटेल से पढ़ाता हूँ, उसका कारण होता है क्योंकि वो खबर नहीं होती बल्कि आपकी यूपीएससी का वो एक टॉपिक होता है, तो वो पीटी मेंस दोनों में आ सकता है। फिर एक खबर होती है जो बड़े मुश्किल से एक ही स्लाइड में मैं खत्म कर देता हूँ कि भाई ये खबर थी इससे जुड़ी हुई, तो वो खबर आपको दूसरी कॉपी में लिखना, ये पीटी में ज्यादा मदद करेगी। तो ये खबर आपके मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से रहेगी और ये खबर आपके पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से। दो कॉपियाँ बनाइए, तीन तीन सौ पेज की दो कॉपी ही भरनी है। इससे ज्यादा करंट अफेयर अगर आपने बनाया तो आप रिवाइज नहीं कर पाओगे, ज्यादा मैगजीन खरीदोगे नहीं, दुनिया वाले चार मैगजीन और बता देंगे क्योंकि साइंस में साइंस रिपोर्टर आती है, फिर क्या वो भी मैगजीन लेंगे? ऐसे तो हर मंत्रालय अपनी मैगजीन देता है मंथली या थ्री मंथ में, तो इतना सब कुछ हम कवर नहीं करेंगे। एक मैगजीन को फॉलो करेंगे, एक Newspaper को फॉलो करेंगे ईमानदारी से। मुझे बस इतना बता दो कि अगर आपने प्रॉपर एक मैगजीन कवर कर ली, प्रॉपर एक करंट अफेयर का जो भी Newspaper है वो कवर कर लिया, सौ परसेंट में से कितना करंट अफेयर आपका कवर हो जाएगा? मेरे हिसाब से पिचहत्तर से अस्सी परसेंट करंट अफेयर आपका कवर हो जाएगा। बची बात पच्चीस तीस परसेंट की, उसको जमा करने की कोशिश करिए मत, क्योंकि जितना फैलोगे करंट अफेयर की कोई सीमाएँ नहीं है। तो ज्यादा बेटर होगा एक मैगजीन, एक Newspaper और अपनी वही दो कॉपियों के प्रॉपर नोट।
और इसको अपने डेली शेड्यूल में लाइए। आप सेट करिए कि आपको कौन सा टाइम, जैसे मान लीजिए कि Newspaper पढ़ने में आपको लग रहा है नहीं सर मैं वो टाइम नहीं देना चाहता हूं, तो बाथरूम में जब जाते होंगे तब Newspaper लेकर चले जाओ। तुम्हें देखना है कि वो टाइम तुम कैसे यूज करने जा रहे हो और कैसे यूटिलाइज कर रहे हो, क्योंकि मेन है डेली करंट अफेयर या डेली Newspaper आपने एक बार रीड करना ही चाहिए। जैसे अगर मैं कहूंगा कि पीटी तीन सौ पैंसठ आप लेना चाह रहे हैं, आप ट्राई करके देखो। एक उदाहरण दे रहा हूं मैं, जो भी विद्यार्थी के मन में है कि मैं लास्ट में पीटी 365 कर लूंगा, है ना, तो आज 2023 वाला तो आ गया है मार्केट, आप भले ही 24 का देने वाले हो, 23 का खरीद के देख लो और पढ़ के दिखा दो मुझे। आप न केवल उसकी भाषा से परेशान हो जाएंगे, बल्कि आप एक समय के बाद कहेंगे कि मैं इसे तो पढ़ ही नहीं पाऊंगा, याद नहीं रहेगा उसमें। इसीलिए मैंने आपसे कहा कि डेली का Newspaper पढ़ेंगे तो आपको शब्दावली पता चलेगी क्या चर्चा में था, और मैगजीन अगर आप मंथली कवर कर रहे हैं तो आपको लास्ट में बर्डन नहीं जाएगा। ये जो लास्ट में अचानक करंट अफेयर का बर्डन आता है ना, वो यही कारण आता है क्योंकि आपने ना डेली का फॉलो किया, ना आपने मंथली वाला कवर किया, ना वीकली वाला। अब अचानक आप कह रहे हैं कि पूरा कवर कर लेते। अब इतनी मैगजीन छह तीन सौ पैंसठ वाली चार या पांच आती हैं, एक खरीद कर रख लो अभी और ट्राई करके देखो कितना तुम समझ पा रहे हो। क्योंकि अगर आपको करंट अफेयर रियल में समझ में नहीं आया, इतना रट लोगे। एक प्रैक्टिकल करके देख लो सात आठ दिन तक कि कितना तीन सौ पैंसठ समझ पाते हैं। टॉपर जो तीन सौ पैंसठ बोलते रहते या किसी ने आपको बताया होगा, याद रखिएगा तो पैंसठ वो दूसरे तीसरे साल बोल रहा होगा या फिर सिलेक्शन लेकर आया होगा कहीं अलग-अलग छोटी जॉब में। बट जनरली पहला नया नया व्यक्ति जब तीन सौ पैंसठ पहले साल पढ़ेगा ना, कवर कर पाए। मैं जो बातचीत कर रहा हूं वो बिल्कुल फ्रेश विद्यार्थी के लिए कर रहा हूं कि जिसने शुरुआत अभी की है, जिसने अभी सिलेबस शुरू किया है, अभी तक एग्जाम नहीं दी है या कोई भी एक बार मेंस नहीं लिखा है। एक बार आप मेंस लिख दीजिए, एक बार आप इंटरव्यू दे दीजिए या एक बार आप कोई भी एग्जाम में सेलेक्ट हो जाइए, फिर आपको मुझे ये बेसिक बात बताने की जरूरत ही नहीं पड़ती, तो आप इतने स्मार्ट अपने आप हो जाओ। और जब तक एग्जाम नहीं दिया है तो एक सिस्टमेटिक ढंग से चलना, क्योंकि जो चीजें आप सुनते हैं वो हर व्यक्ति अपने अलग-अलग मस्तिष्क के अनुसार दे रहा है। मैं क्यों आपको ये बता रहा हूं, क्योंकि मैं इतने वर्षों से ये तो जानता हूं ना कि नए विद्यार्थी की सोच कहां तक की होती है, पहले वर्ष का विद्यार्थी कितना सोच पाता है। चौथा, मान लो कि तीन साल से आप पीटी निकाल रहे हो और मेंस लिख रहे हो, चौथे साल आपको मैं ये बातें बता ही नहीं पाऊंगा, क्योंकि आप कहोगे सर ये सारी चीजें अब हम देख चुके हैं, आप बताओ जो बचे हुए टॉपिक है उसको कैसे क्लियर।
तो हर एक समय अपने अपने अकॉर्डिंग होता है। ये जो पूरी बातचीत है वो केवल उन विद्यार्थियों को लिए है जो पहली बार एग्ज़ाम देने जाए। अगली बार जब आप देने जाओगे, ये बातें बकवास लगेगी आपको। क्या बातें बताई थी सर ने? क्लियर है बातें? तो करंट अफेयर में हमारी स्ट्रेटजी सिंपल सी यही रहेगी।